स्टेज पे इंडिया गड़ बंदन के वरिश नेता खारगे जी, सोन्या जी, शरत पवार जी, भगवंत मान जी, चंपा सोरेन जी, अखिलेश यादव जी, तेजेश्वी यादव जी, सितराम यचूरी जी, फरूक अब्दुल्ला जी, दी राजा जी, भटचारिया जी, महबूबा मुफ्ती जी, देरेको ब्रायन जी, कलपना सोरेन जी, त्रिची सिल्वा जी, सुनीता केजरिवाल जी, देवराजा जी, तिरू तोल जी, खोरूम अनिस ओमर जी, और स्टेज से, मैं केजरिवाल जी, और सोरेन जी कभी नाम लेना चाहता हूं, कि क्यों आज यहां है नहीं, मगर दिल में हम सब एक साथ खड़े हैं, भाईयों और बहनों, इंडिया गटबंदन के कार्य करता हूं, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, आज कल, IPL के मैच चल रहे हैं, देखते हो आप लोग, मैच फिक्सिंग शब सुनाएं आपने, सुनाएं, जब बहिमानी से, एंपायर पर दबाव डाल कर, प्लेयर को खरीद कर, कैप्टन को दरा कर, मैच जीता जाता है, क्रिकिट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है, हमारे सामने, लोग सबाग चुनाओ है, अंपायर किस ने चुने, नरेंद्र मोदी ने, हमारे टीम में से, मैच शुरू होने से पहले, दो खिलाडियों को अरेस्ट करके अंदर कर दिया, तो भाईयों और बेहनों, ये जो चुनाओ हो रहा है, नरेंद्र मोदी जी, इस चुनाओ में, मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, ये जो उनका, चार सो सीट का नारा है, ये बिना EVM के, बिना मैच फिक्सिंग के, बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर, खरीद कर, ये 180 पार नहीं होने जा रहा है, सब मिला कर, आप देखिए, कॉंग्रेस पार्टी, विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है, हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं, चुनाओं के बीच में, देश की सबसे बड़ी ओपोजिशन की पार्टी के, सारे के सारे अकाउंट, बंद कर दिये, हमें कैंपेंच चलाना है, हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है, पोस्टर लगवाने हैं, सारा का सारा, जो हमारे रिर्सॉर्सेज हैं, बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए हैं, तो ये कैसा चुनाओं हो रहा है, नेताओं को धमकाये जाता है, पैसे देकर, सरकारों को गिराये जाता है, नेताओं को जेल में डाला जाता है, केजरिवाल जी को, स्वरेंज जी को, ये पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है, और ये मैच फिक्सिंग सिरफ नरेंद्र मोदी नहीं कर रहे हैं, ये मैच फिक्सिंग नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के तीन चार सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे हैं, ये सच्चा ही है, और ये मैच फिक्सिंग क्यों हो रही है, बाई और बेनों इसका सिरफ एक लक्ष है, कि हिंदुस्तान का सम्विधान, जिसने इस देश के गरीब लोगों को भविश्य दिया, सपने देखने का हक दिया, उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए ये मैच फिक्सिंग की जा रही है, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि जिस दिन ये सम्विधान खतम हो गया, उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा, इसको पुलीस से, गमकी से नहीं चला जा सकता है, ये जो सम्विधान है, हिंदुस्तान की जनता की अवाज है, हिंदुस्तान के दिल की धरकन है, इसको जिस दिन खतम कर दिया गया, उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा, अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे, हिंदुस्तान नहीं बचेगा, यही इनका लक्ष है, यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना, दमका कर, डरा कर, पुलीस, CBI, ED, इनकंटैक्स डिपार्टमन के साथ, देश चलाया जा सकता है, यह सोचते हैं, मीडिया के बिना, देश चलाया जा सकता है, आप मीडिया को खरीच सकते हो, आप मीडिया को दबा सकते हो, आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो, मगर आप हिंदुस्तान की अवाज को नहीं दबा सकते हो, इस अवाज को कोई नहीं दबा सकता, दुनिया में कोई ताकत नहीं है, जो इस अवाज को दबा सकती है भाईयों और बेहनों BJP के MP ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम समविधान को बदल देंगे समविधान को रद कर देंगे ये ऐसे ही नहीं बोला गया ये टेस्ट करने के लिए आइडिया टेस्ट करने के लिए BJP के MP ने बोला है ये लड़ाई समविधान को बचाने की लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा समविधान चला जाएगा गरीमों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मज़़ूरों का धन है वो पांच-छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की जी एस्टी लागू किया मुझे बताइए जी एस्टी से नोट बंदी से किस गरीब व्यक्ति को फाइदा हुआ किस छोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ किसी को नहीं 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन 22 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड लोगों के हाथ में है ये सन्विधान को क्यों मिटाना चाहते है क्योंकि ये आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती चंगर्णा की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका समविधान हमारा समविधान खतम हो जाएगा जिस दिन समविधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का समविधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछडे वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाओ है यह बात आप याद रखिए क्योंकि अगर यह चुनाओ जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल में से वियक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है यह सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदी जी ने बैठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओं से कुछी महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओं से दो तीन महीने पहले दो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे छे महीने पहले करते एक साल पहले करते छे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बैठाए आप जुडिशरी पे दबाब डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समविधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेहनो मैं सच बोलता हूँ और मेरी बात अब अच्छी तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद समविधान को उन्होंने बढ़ला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने कहा याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है सम्विधान की रख्षा वाला चुनाओ है दन्यवाद जैहिद झाला चुनाओ ये चुनाओ ये चुनाओ ये नहीं है